Hello everyone, welcome to our channel KGF junction. बच्चों, हमारी लास्ट वीडियो आपने देखी होगी जहां मैंने आपको सिखाया था क्रेसी से रिलेटेड दस वर्ड, और वो पार्ट फर्स्ट था। आज हम पार्ट सेकंड के साथ आपके सामने दोबारा से आए हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आपने पहले जो दस वर्ड हैं वो आराम से पढ़ लिए होंगे और वो याद भी कर लिए होंगे। अगर आपने उस वीडियो को अभी भी नहीं देखा है तो ऊपर दिए गए लिंक पर जाकर उसे आप देख सकते हैं। तो चलिए बच्चों, जो और आए के दस वर्ड थे उनके लिए अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। तो बच्चों, आज का हमारा पहला वर्ड है क्लेप्टो। क्लेप्टो मैंने आपको पहले भी इस वर्ड से हम बहुत बार परिचित थे, जहां भी वर्ड आता है क्लेप्टो, मैंने कहा था क्लब क्लब क्या करते हैं, चोरी। तो क्लेप्टोक्रेसी, तो क्लेप्टो क्लेप्टोक्रेसी का मीनिंग क्या होता है, रूल बाय द थीव्स, जहां पे चोरों का शासन हो, ठीक है, चोरों लुटेरों का शासन हो, उसे हम क्या बोलते हैं, क्लेप्टोक्रेसी। मैंने पहले तो बताया था आपको कि जहां पे क्लेप्टो वर्ड आता है इसका मीनिंग कहीं ना कहीं किससे होता है बेटा, स्टील, मतलब चोरी से। तो वही चोरों के शासनों को क्या बोलते हैं बच्चों, क्लेप्टोक्रेसी। हमारा आज का नेक्स्ट वर्ड है नियोक्रेसी। ये भी बच्चों अपने आप में एक रूट वर्ड है, नियो। नियो का मीनिंग क्या होता है बच्चों, नियो का मीनिंग होता है न्यू। जहां भी नियो वर्ड आए इसका मीनिंग क्या होता है, न्यू। ये मिलता जुलता ही है, नया मतलब है ना। तो नियोक्रेसी, तो नियोक्रेसी का मीनिंग क्या होता है, रूल बाय द न्यू. अब न्यू मतलब किस तरीके से, न्यू मतलब जो किसी भी काम में नया है। नया होने से मतलब क्या है कि वो इनएक्सपीरियंस है। क्या है बच्चों, इनएक्सपीरियंस, ठीक है ना, इनएक्सपीरियंस है, मतलब उसे किसी भी काम को करने का इतना अनुभव नहीं है, इसलिए उस काम में नया है, तो उसे हम बोलते हैं नियोक्रेसी। तो जब ऐसे नए लोगों के हाथ में शासन आ जाता है तो उसे हम क्या कहते हैं, नियोक्रेसी। ठीक है बच्चों, बढ़ते हैं अपने अगले वर्ड की ओर। अगला वर्ड है बच्चों नार्कोक्रेसी। ये वर्ड आपने शायद सुना भी होगा ना, ठीक है ना। ये वर्ड कहाँ से बना है, ये बना है नारकोटिक्स से। कहाँ से बच्चा, नारकोटिक्स से। इस वर्ड के ऊपर, इस थीम के ऊपर बहुत सी मूवी बन चुकी है, जैसे कि आपने फोर्स मूवी देखी होगी जॉन अब्राहम की, सन 2011 में आई थी, ठीक है बच्चों, जहां पे वो नारकोटिक्स ऑफिसर ही थे, ठीक है। तो नारकोटिक्स इसका संबंध होता है जो इलीगल ड्रग होता है, जो इसके ऊपर एक और बहुत अच्छी पिक्चर बनी थी उड़ता पंजाब, नाम भी सुना होगा आपने। तो ये जो पिक्चर्स हैं वो नारकोटिक्स पे, जहां पे दिखाया गया कि कैसे जो यूथ है वो ड्रग्स के ऊपर डिपेंड है और ड्रग्स का इंपोर्ट एक्सपोर्ट ये चीज़ें होती है। तो नारकोटिक्स से आपको ध्यान रहेगा, ठीक है बच्चों, ठीक है, ठीक है। इसको याद अगर वैसे भी आप याद करना चाहो तो हम कैसे याद कर सकते हैं इसको, एक मिनट बच्चों रुक जाइए, ठीक है। नारकोटिक्स, ठीक है। आपने देखा होगा जो तंबाकू वंबाकू होते हैं, जो जो खैनी वैनी की पुड़िया होती है तंबाकू की, तो उसमें निकोटिन होता है, निकोटिन ना, निकोटिन। तो वही नारकोटिक्स चाहे निकोटिन, ठीक है ना। तो जहां भी ये वर्ड आए, ठीक है बच्चों, तो इसका मीनिंग क्या होता है, मैं इसका थोड़ा सा मीनिंग हल्का सा अलग है। यहाँ पे क्या है बच्चों, एक्सपोर्ट ऑफ, ठीक है ना, इलीगल या फिर इलिसिट ड्रग, ठीक है ना, जो अवैध है, जो अवैध, जो लीगल नहीं है, ठीक है, जो लीगल नहीं है उस टाइप का ड्रग प्रोडक्शन, ठीक है ना, उस टाइप का ड्रग प्रोडक्शन, और ऐसे लोगों के द्वारा जब शासन किया जाता है जो ड्रग प्रोडक्शन करते हैं, तो उसे हम क्या कहते हैं बच्चों, नार्कोक्रेसी। तो ठीक है बच्चों, ध्यान आई आपको बात को, ठीक है। तो बढ़ते हैं अपने अगले वर्ड की ओर। अगला वर्ड है बच्चों नोमोक्रेसी। क्या है? नोमो। नोमो एक इससे मिलता जुलता वर्ड है, वो होता है नॉर्म, ठीक है, नॉर्म। नॉर्म का मीनिंग क्या होता है बच्चों? इसका मीनिंग होता है आदर्श। क्या होता है? आदर्श। जहां पर लॉ, कानून के हिसाब से शासन चले, किसके हिसाब से? लॉ मीन्स कानून के हिसाब से, तो उसे हम क्या बोलते हैं बच्चों? नोमोक्रेसी। तो रूल बाय द लॉ मतलब कानून के हिसाब से, मतलब कानून के हिसाब से ही चल रहे हो, जो नियम कानून हो उन्हीं के हिसाब से, उन्हें किसी का कोई डर नहीं है, तो उसे हम क्या बोलते हैं बच्चों? नोमोक्रेसी। ठीक है, अगला वर्ड देते हैं बच्चों, ठीक है, तो <clears throat> यहाँ पे लॉ होता है या एक सिस्टम ऑफ लॉ होता है, ठीक है बच्चों, सिस्टम ऑफ लॉ। लॉ समझते हो बच्चों, कानून, और सिस्टम माने व्यवस्था, ठीक है। अगला वर्ड है बच्चों ड्यूलोक्रेसी। क्या है? ड्यूलोक्रेसी। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत अच्छा शासन है। इसका मीनिंग होता है रूल बाय द स्लेव या फिर, ठीक है ना, सर्वेंट, ठीक है ना। स्लेव, स्लेव का मीनिंग क्या होता है बच्चों? दास। और सर्वेंट का मीनिंग क्या होता है? नौकर, आपको पता ही होगा, ठीक है। अब इसको हम याद कैसे कर सकते हैं ना, ड्यूलोक्रेसी, तो क्रेसी तो आपको पता ही, देखिए क्रेसी सब में आ रहा है, तो क्रेसी का मीनिंग होता है शासन। ड्यूलो, इसको हम कैसे, इसे देखो ये थोड़ा सा कैसे लग रहा है, दूल्हा है ना, देखो दूल्हा, और दूल्हा बस पहले दिन क्या रहता है दूल्हा, और अगले दिन से क्या बन जाता है बेचारा वो नौकर। देखा नहीं देखा आपने, सुना भी होगा। तो दूल्हा, तो दूल्हे से पहले दिन रहता है दूल्हा, और दूल्हे से क्या रहता है नौकर, और फिर कहा बन जाता है दास। तो ठीक है बच्चों, तो ड्यूलोक्रेसी मतलब रूल बाय द स्लेव या फिर सर्वेंट। तो हम इस तरीके से ऐसे छोटे मोटे हंसी मजाक के तरीके से याद कर सकते हैं, ठीक है बच्चों, कि दूल्हा था बेचारा, अगले दिन से क्या बन गया था दास, या नौकर बन गया। तो ड्यूलोक्रेसी मतलब रूल बाय द स्लेव या फिर सर्वेंट, हम ऐसे याद कर सकते हैं। अगला है बच्चों डेब्लोक्रेसी, ठीक है ना। ये क्या होता है? ये होता है rule by the devil. Devil, devil समझते हो ना बच्चों, शैतान, है ना। Talk of devil and devil is here, है ना, शैतान का नाम लिया और शैतान हाजिर। तो ठीक है, तो जब शैतान लोगों का शासन होता है, जैसे कि आपने पहले की जो हमारी दंत कथा है जो सुनते भी होंगे ना, रामायण महाभारत, यहाँ देखते थे आप कि जो राक्षस होते थे, राक्षस भी राजा होते थे, तो वो एक किस प्रकार का शासन था? वो भी तो वही शासन था कि डेविल का, जो राक्षस लोग हैं चाहे जो शैतान लोग हैं, तो इनके शासन को क्या बोलते हैं बच्चों? डेवलोक्रेसी। देखिए तो कहीं ना कहीं इसमें डेविल वर्ड कहीं ना कहीं आ रहा है ना, डेवलो है ना, तो डेविल वर्ड आ रहा है, और डेविल का मीनिंग क्या होता है बच्चों? शैतान या फिर गलत इंसान।
तो ऐसे ही शैतान या फिर गलत इंसान के शासन को क्या बोलते हैं बच्चों? डायब्लोक्रेसी, ठीक है। तो बच्चों अगला वर्ड है इरगेटोक्रेसी। तो इरगेटो, देखिए इसका मीनिंग यहाँ पे क्या है, इरगेटो, ठीक ना। तो इरगेटोक्रेसी ये भी एक इंपॉर्टेंट है। इसका मीनिंग क्या होता है? Rule by the labour, rule by the labour या फिर वर्कर, ठीक ना। मतलब कि कोई ऐसी जगह है जहाँ पर लेबर और जो वर्कर लोग होते हैं वो अपना एक ऐसे मेजोरिटी बना के अगर वो शासन करते हैं तो उसे हम क्या बोलते हैं बच्चों? इरगेटोक्रेसी, ठीक है बच्चों। तो लेबर वेबर है, आपने देखा होगा गेट वर्ड बनाते थे ना, तो कहीं ना कहीं गेट वर्ड आ रहा है इसमें, तो इससे इसे कनेक्ट कर लेना। मैंने आपको पहले ही कहा था बच्चों, देखो कि हर वर्ड को ऐसे हम किसी किसी वर्ड को ही ऐसे याद कर सकते हैं, ज़्यादा है कि हम उसको समझने की कोशिश करें उसके मीनिंग को, ठीक है बच्चों। तो ergatocracy means rule by the labour या फिर वर्कर। बढ़ते अपने अगले वर्ड की ओर। ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है बच्चों, इसको ध्यान से पढ़ना, ठीक है, ठीक है। थैलेसोक्रेसी, ठीक है, थाला ही पढ़ो, थाला, थाला कहाँ बोलते हो बच्चों? थाला आप बोलते हैं तमिलनाडु के आसपास बोलते हैं, बोलते नहीं बोलते हैं, ठीक है ना। और उसके आसपास क्या है? समुद्र है, देखा भी होगा आपने, ठीक है बच्चों। तो इसको हम वहां से कनेक्ट करते हैं। तो देखिए बच्चों इसका मीनिंग क्या होता है? इसका मीनिंग होता है एक ऐसी सुपीरियर पावर, एक ऐसी सुपीरियर पावर, मतलब एक ऐसी पावर, ठीक है ना, हु, ठीक है ना, कि जो पूरा कंट्रोल करती है, ठीक है ना, who controlled over a large area of sea और ओशियन। मतलब एक ऐसी सुप्रीम पावर है ना, या तो जो कंट्रोल करती है या फिर रूल करती है ना, या फिर रूल करती है over a large area of sea या फिर ओशियन। जैसे कि समुद्र में भी ऐसी बहुत सी ताकतें होती हैं, एक तो सरकार का तो है, लेकिन समुद्र में ऐसी भी ताकतें होती हैं जिनका, जैसे आप वहां पर जाओगे तो समुद्र, जैसे आपने वो पिक्चर देखो ना पायरेट्स ऑफ द कैरिबियन, कि उसमें जो भी लोग वक्त समुद्र के आसपास आते थे वो उनको लूट लेते हैं। क्यों? क्योंकि समुद्र के एक बहुत बड़े हिस्से पे जो है उनका अधिकार होता है और उसके वो एक एक चप्पे से वाकिफ होते हैं। तो ठीक है बच्चों, तो उसे हम क्या बोलते हैं बच्चों? थैलेसोक्रेसी, ठीक है ना, थैलेसो को, ठीक है ना, थैलेसोक्रेसी। तो a superior power who control या who ruled over a large area of sea या फिर ओशियन, जिनका समुद्र के या फिर ओशियन के एक बहुत बड़े हिस्से पे एक अधिकार हो, एक कब्जे टाइप से हो, तो उसे हम क्या बोलते हैं बच्चों? थैलेसोक्रेसी, ठीक है ना। पायरेट्स ऑफ द कैरिबियन से आप ध्यान करिएगा, ठीक है बच्चों। अगला वर्ड है आपका गारंटोक्रेसी। क्या है बच्चों? गारंटोक्रेसी।
देखिए बच्चों, मैंने आपको पहले भी कहा था बच्चों कि जैसे ये वर्ड आता है, ठीक है, गारंटो, इसका मीनिंग क्या होता है? ओल्ड पीपल से, क्योंकि ओल्ड पीपल गिरने लगते हैं, जैसे इंसान बूढ़ा होता है तो वो गिरने लगता है। तो इसका मीनिंग क्या होता है बच्चों? रूल बाय एल्डरली या फिर ओल्ड पीपल। जो बूढ़े लोगों की सरकार होती है उसे हम क्या बोलते हैं बच्चों? गैरेंटोक्रेसी। आपको मैं पहले भी इसका रूट वर्ड बता चुका हूं कि जब भी गैरेंटो वर्ड आता है इसका मीनिंग ओल्ड मैन चाहे ओल्ड पीपल से होता है। ठीक है बच्चों, अब बढ़ते हैं अपने अगले वर्ड की ओर। हमारा जो अगला वर्ड है बच्चों वो क्या है? पेंटिसोक्रेसी। यहां पे एक रूट वर्ड बच्चों पेन, यहां पे एक वर्ड क्या है? रूट पेन। इसका भी मेरे को रूट वर्ड कराने हैं, वो अगली अगली क्लास में आएंगे, लेकिन मैं अब इसका मीनिंग बताता हूँ। इसका मीनिंग क्या होता है बच्चों? इसका मीनिंग होता है ऑल। जहां भी ये पेन वर्ड आए इसका मीनिंग क्या होता है? ऑल, मतलब हर प्रकार से, ठीक है ना, ये समस्त प्रकार से, ठीक है। तो इस जो ये जो शासन होता है ये क्या सिखाता है? ये शासन हमें सिखाता है कि एवरीवन इज इक्वल। मतलब हम एक ऐसी कल्पना करें कि जहां पे सभी लोग, सभी का शासन हो, ठीक है ना, एक इक्वलिटी हो, ठीक है ना, जहां पे हम बोल सकते हैं एक इक्वालिटी हो, तो उस प्रकार के शासन को हम क्या बोलते हैं बच्चों? पेंटिसोक्रेसी। तो ठीक है बच्चों, जैसे जहां पे एवरीवन इज इक्वल। तो इस टाइप के हमारे आज के दस वर्ड हैं जो हमने आपके लिए करे हैं। पहले उनको आप नोट डाउन कीजिए। तो बच्चों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको हमारे पार्ट सेकंड के दस वर्ड भी समझ में आए होंगे अच्छे तरीके से। इसके अलावा भी बच्चों क्रेसी के भी और सारे भी वर्ड हैं, ठीक है ना। मैंने जैसे आपको लास्ट क्लास में अपने मैंने आपको बताया भी था कि <clears throat> इस नोट डाउन कर लिया आपने इसको, ठीक है। जैसे कि वर्ड है मान लीजिए गाइनोक्रेसी, ठीक है ना, गाइनोक्रेसी। तो आपको पता है गाइनो, गाइनो का मीनिंग क्या होता है? फीमेल या फिर लेडीज, ठीक है ना। तो जहां पर औरतों का शासन हो, ठीक है ना। एंड्रोक्रेसी, एंड्रोक्रेसी, तो आपको पता है एंड्रो, जहां पे एंड्रो वर्ड है इसका मीनिंग कुछ होता है मैन से। तो ऐसे ही बहुत सिंपल सिंपल से वर्ड है, लेकिन मैंने ज़्यादातर उन वर्डों को उठाया जो अक्सर पेपर में पूछे जाते हैं और पेपर के पर्पज से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मैं उम्मीद करता हूं बच्चों कि आपको हमारे ये वर्ड समझ में आए होंगे। तो ठीक है बच्चों, इस वीडियो को एंजॉय कीजिए। आपसे मिलते हैं अपनी अगली क्लास में। तब तक घर रहिए, सेफ रहिए, धन्यवाद।